हे गाईस तारिक मैता का उल्टा चश्मा में फाइनली दया भाबी की एंट्री होने जा रही है और गाईस यहाँ पर बहुत कुछ देखने को मिल रहा है मतलब की जो सुन्दर है वो अपनी पूरी टोली लेकर पहुच चुका है गोकुलधाम सोसाइटी में लेकिन दोस्तो एक बहुत ही बड़े ट्विस्ट के साथ जी हाँ दोस्तो वो इतनी जल्दी तो दया को गोकुलधाम वालों को दर्शन नहीं करवाने वाला मतलब दया भाबी की दर्शन नहीं आने आला तो गाइस यहांपर जो है हमने पिछली वीडियो में इसके बारे में बात कर ले थी लेकिन दोस्तों यहांपर दो बड़े सवाल खड़े होते हैं पहला सवाल तो यह है कि जो सुन्दर है दया को तो लेकर ही आया है लेकिन उसके अलावा बहुत सारे लोगों को कि जो सुन्दर है वो 5-6 घंटे पहले तो एहमदाबाद में था और वो सिर्फ 5-6 घंटे में मुंबई तक पहुँच जाता है तो ओब्यस सी बात है कि वो फ्लाइट में आया होगा लेकिन दोस्तों क्या वो जो सारे बाकी के लोग हैं क्या वो भी एहमदाबाद से ही आया है अगर एहमदाबाद से ही आया है तो यार इतने सारे लोग फ्लाइट में कैसे आये मतलब उनका खर्चा किसने उठाया होगा क्या वो सारा खर्चा सुन्दरलाल जेठालाल से मांगने वाला है तो यार हम सो सकते हैं कि कितना जादा खर्चा होगा तो यहां पर जेठालाल की तो band भजने वाली है खर्चे के मामले में लेकिन फिर भी वो इस बात से खुशी होगा कि दया वापिस आगी है लेकिन दोस्तों हो सकता है कि सुनर को कहीं और भी जाना हो वो जो उसकी टोली है वो कहीं और जाने के लिए आई हो तो शायद उनका फ्लाइट का खर्चा ना देना पड़े और हो सकता है कि वो मुंबई से ही आयों वो लोग तो ये चीज भी हो सकती है तो दूस्तों ये जो दो बड़े सवाल है इनका अंसर हमें आने वाले एपिसोड में ही पता चल जाएगा तो गईस आप कितने एक्साइटिड है तो आप अभी के एंटरी के लिए तारेक मेता शो में नीचे कमेंट सेक्षन में अपने जरूर बताना इस वीडियो के लिए हम लाइक्स का टार्गेट रखते हैं तीन हजार लाइक्स का तो यार तीन हजार लाइक्स कर देना देखते हैं हो पते हैं नहीं और इसी तरह की वीडियो के लिए अभी तो अपने पॉलिवूड टोक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया